Hey friends, welcome back to Vides Yatra channel. मैं हूं मयूरी। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ स्टूडेंट अकोमोडेशन इन ओवरसीज़। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सो, आज हम चार पॉइंट डिस्कस करने वाले अकोमोडेशन के लिए। इसमें सबसे पहला पॉइंट है यूनिवर्सिटी अकोमोडेशन, सेकेंड वन है प्राइवेट अकोमोडेशन, थर्ड वन है फेसबुक मार्केट प्लेस जैसे ग्रुप के अंदर से आपको कैसे मिलेगा, एंड फोर्थ वन है फ्रॉम वेबसाइट। सो पहला हम डिस्कस कर रहे हैं कि यूनिवर्सिटी अकोमोडेशन। यूनिवर्सिटी अकोमोडेशन में ऐसा होता है कि अगर स्टूडेंट कोई यूनिवर्सिटी के इनसाइड जो भी प्लेसेस होते हैं जिसमें उनको रहना होता है, वो अकोमोडेशन उनको वेबसाइट से मिलता है। कॉलेज की जो भी वेबसाइट होती है, रिस्पेक्टेड वेबसाइट, उसके अंदर से उनको मिलता है। उनका मैं सबसे पहले बेनिफिट बताती हूँ। पहला होता है कि आप कॉलेज के अंदर रहते हो, यानी आप सेफ हो। दूसरा ऐसा होता है कि आपको बहुत सारे अलग अलग कल्चर के स्टूडेंट मिलेंगे, तो आप उनके साथ उनके कल्चर को एक्सप्लोर कर सकते हो और कॉलेज में बहुत सारी एक्टिविटी में ईजी टू आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। और आपका जो ट्रैवलिंग एक्सपेंस होता है कि आपने जो भी प्राइवेट जगह से आपको कॉलेज आना होता है या फिर जो भी अदर एक्सपेंसेस होते हैं वो कम हो जाते हैं। और उसका जो डिसएडवांटेज बोलते हैं कि जो आपको थोड़ा लॉस जाएगा वो होता है कॉस्ट के हिसाब से। आप कॉलेज के अकोमोडेशन में रहते हो तो आपको थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, तो आपको काउंट करना पड़ेगा कि आपको कौन सा अकोमोडेशन कॉलेज के अंदर रहने के लिए कौन कौन सी फैसिलिटी, आपको सिंगल अकेले रहना है या फिर ग्रुप में रहना है, तो वो आपके पास चॉइस होती है। अब हम बात करते हैं दूसरा दूसरा जो हमारा है वो प्राइवेट अकोमोडेशन। प्राइवेट अकोमोडेशन में ऐसा होता है कि आपको खुद ढूंढना पड़ता है या फिर आपके जो भी एजेंट वगैरह होते हैं वो आपको हेल्प करते हैं कि पहले जो स्टूडेंट चले गए हैं उनको बोलते हैं कि भाई हमारा एक बंदा आता है, you have to arrange accommodation for one month और टू मंथ। उसके बाद बंदा वहाँ का यूज टू हो जाएगा तो फिर अपने आप वो वहाँ पर खुद ढूंढ लेगा। तो प्राइवेट में ऐसा होता है कि आपको खुद ढूंढना पड़ता है। हाँ, उसमें आपका बेनिफिट यही होता है कि आप कम रेट के अंदर चीपेस्ट प्लेस को आप अपने लिए, क्योंकि आपको पता है कि आप जहाँ रहने वाले हो उस जगह का आप कितना यूटिलाइज़ करने वाले हो, तो वो आपके पास बेनिफिट रहेगा। उसके बाद उसका जो डिसएडवांटेज रहेगा वो है कि अगर आपको आपका जो भी कॉलेजेस है, आपका जॉब प्लेस है, वहाँ से आपका डिस्टेंस अगर ज़्यादा होता है आपका रहने का, तो उसमें आपका जो ट्रैवल का एक्सपेंस होता है वो बढ़ जाता है। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ती है कि अगर आप प्राइवेट में जाते हो तो कॉस्ट आपका बचता है, तो और कहीं जगह पे आपका कॉस्ट कहाँ ज़्यादा बनता है वो प्राइवेट का होता है। थर्ड वन होता है फेसबुक मार्केट प्लेस। बहुत सारे फेसबुक पे ग्रुप है मार्केट प्लेस में और बहुत सारी जगह पे अलग अलग ग्रुप बना के रखे हैं फेसबुक में बहुत सारी कंट्रीज़ के। तो इसमें बहुत सारी कम्युनिटी है। कम्युनिटी के अंदर आप पोस्ट डाल सकते हो कि आपको अकोमोडेशन चाहिए, जो भी कंट्री के लिए जा रहे हो, students को या सीनियर्स को या एलुमनी को आप कांटेक्ट कर सकते हो, तो वो आपको हेल्प करेंगे। जो भी कंट्री में जाना है उसके अंदर रहना, खाना पीना जो भी होता है वो सारी आपको गाइड करके हेल्प कर देते हैं।
और अभी लास्ट में बात कर रही हूँ फ्रॉम वेबसाइट। बहुत सारी ऐसे पोर्टल्स और वेबसाइट होती है जिसके अंदर आपको टेम्पररी और सिक्स मंथ और इलेवन मंथ के रेंट पे बहुत सारी प्रॉपर्टी मिल जाती है। तो इजीली आप उसको सिलेक्ट करते हो और वहाँ जाके आप वो फैसिलिटी और जो भी प्रॉपर्टी होती है उसको एंजॉय कर सकते हो स्टडी के साथ और आपके जॉब के साथ। तो टोटल चार पॉइंट मैंने बताए। अब मैं आपको बता रही हूँ कि चारों पॉइंट के अंदर आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है। अगर आप कॉलेज के थ्रू जाते हो तो कॉलेज के इनसाइड कैंपस में आप रहते हो तो उसके अंदर आपके पास जो भी ट्रैवलिंग होता है वो कम हो जाता है, लेकिन उसमें आपके पास पैसे ज़्यादा होने चाहिए ताकि आप वहाँ आराम से रह सको। तो वो अगर आपको रिक्वायरमेंट फुलफ़िल करनी है तो आपके पास ऐसी जॉब होनी चाहिए ताकि आप पढ़ाई भी कर सको, कैंपस के अंदर रहते हो तो आपका accommodation का खर्चा भी निकल जाए। फिर मैंने आपको बताया कि अगर आप प्राइवेट में ढूंढते हो तो प्राइवेट में सबसे पहले आपको इशू यही आता है कि ट्रस्टेबल पर्सन आपको मिलने चाहिए। आप अगर पूरा फ्लैट या जो भी जगह पूरी अकेले के लिए लेते हो तो आपको काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाएगा, बिकॉज़ ऑफ वहाँ आप स्टडी करने गए हो और उसके साथ आपको जॉब करके आपका ये पूरा एक्सपेंस भी निकालना है। तो ये थोड़ा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और फेसबुक मार्केट प्लेस और वेबसाइट, ये दोनों जगह पे आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट करके चलना पड़ेगा कि वो लोग आपको बता रहे हैं और उसको आपको फॉलो करके जाना पड़ेगा। आइदर वो प्रॉपर भी होती है और समटाइम आपको प्रॉपर प्रॉपर्टी या जगह भी आपको नहीं मिलती है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप Study Abroad के लिए जा रहे हो तो ये चारों चीज़ों में आपको देखना है, पूरा उसके ऊपर Research करना है। अगर आपको कोई रेफरेंसेस कॉन्टेक्ट्स मिलते हैं उनको कांटेक्ट करो। और मैं सबसे ज़्यादा आपको प्रीफर करती हूँ कि अगर आप फर्स्ट टाइम जाते हो तो टेम्पररी कॉलेज के अंदर के कैंपस में ट्राई करो कि आपको रहने के लिए accommodation मिल जाए, ताकि आप सेफ़ भी रहो और थोड़ा बहुत आप वहाँ के लोकल लोग को जानो और उनके गाइडेंस के हिसाब से फिर आप प्राइवेट के लिए मूव कर सकते हो। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा बेनिफिट रहेगा। सो, ये accommodation के बारे में मैंने आपको बता दिया। ऐसे रिलेटेड अब Study Abroad के लिए आपको कोई भी ऐसे वीडियोस या कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताना और हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं हूँ मयूरी, साइनिंग ऑफ। जय हिंद।